हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी अलीगढ़ के बहुत ही मशहूर aloo ke barule की रेसिपी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया। छोटे aloo ke barule बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए 500 ग्राम आलू, यानी 500 ग्राम। और ये देखिए, ये नए आलू का सीज़न है तो अभी बहुत अच्छे आलू आ रहे हैं। तो हमने ये छोटे छोटे साइज़ के ये बेबी पोटैटोज़ ले लिए हैं। अब इसको कर लेना हमें बॉयल। तो आलूओं का अच्छे से पहले धो लें और फिर उसके बाद एक कुकर ले लेंगे और इसमें हमें एक कप पानी के साथ इसमें एक विसिल लगा लेनी है सिर्फ। तो ये हमने कुकर में एक विसिल लगा ली है हाई फ्लेम पर और हाफ कुक हो गए हैं आलू। तो अब इसको निकाल लेना है हमें एक बर्तन में। और ये देखिए इस तरह से हाफ कुक हो चुके हैं। तो अब इसमें हमें कुछ मसाले और बेसन ऐड कर देना है। तो यहाँ पर लिया हमने वन टेबल स्पून बेसन, ये ऐड कर देंगे। टू टेबल स्पून राइस फ्लावर यानी चावल का आटा। अगर आपके पास ये ना हो तो आप थ्री टेबल स्पून बेसन ही ले लें। इससे जो barule हैं एकदम क्रिस्पी बनेंगे चावल के आटे से। तो ये ऐड कर देंगे। वन टीस्पून ले लिया हमने आमचूर पाउडर यानी मैंगो पाउडर, और वन टीस्पून ले लिया कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आपके पास ये ना हो तो आप रेगुलर लाल मिर्च पाउडर ले लें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और हाफ टी स्पून ले लिया चिली फ्लेक्स और वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। दो पिंच फूड कलर ऐड कर देंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर सभी चीज़ें ऐड कर ली हैं। अब इसमें टू से थ्री टेबल स्पून हम पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें अच्छे से आलू कोट हो जाएं। इतना ही पानी डालें जितना आलू कोट हो जाए मसालों में। टू से थ्री टेबल स्पून ही लगेगा। तो ये हमने अच्छे से ये देखिए मिक्स कर लिए हैं और अच्छे से लिपट चुका है। जो मसाला बेसन और चावल का आटा था अच्छे से इसमें लिपट चुका है। तो अब ये अब चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर एक पैन में ऑयल गरम करके रखा हुआ है और इसमें एक एक आलू इस तरह से हमें डाल देना है। फ्लेम को हमने स्लो टू मीडियम कर रखा है ऑयल को हॉट कर कर। तो एक साइड से हम एक मिनट सेकेंगे और फिर इसको हिला देंगे, यानी इसकी साइडें चेंज कर देंगे। बहुत ही क्रिस्पी आलू बनकर तैयार होते हैं। अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। दो से तीन मिनट अच्छे से लग जाएंगे आलूओं को सेकने में। तो अब ये सेक चुके हैं, तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे।
ये देखिए एकदम गोल्डन फ्राई और क्रिस्पी से आलू बनकर तैयार हुए हैं। बहुत टेस्टी लगते हैं। सर्दियों के इस सीज़न में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं ये। तो अब दूसरा बैच भी हम इसी तरह सेक लेंगे। तो यहाँ पर हमारा दूसरा बैच भी सिक कर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम सर्व करते हैं। तो यहाँ लेंगे हम ये ग्रीन चटनी, स्पेशली इसी आलू के लिए बनाई जाती है। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में भी मिल जाएगा, तो आप चेक कर लीजिएगा। ये स्पेशल पालक और धनिया की चटनी बनाई जाती है, बहुत ही यमी लगते हैं इस चटनी के साथ ये आलू। तो हम यहाँ पर इस तरह से इसको सर्व करेंगे, थोड़े थोड़े जो दोनों में निकाल कर रखेंगे और इसके ऊपर हम चटनी डालेंगे। ये देखिए देखने में कितने क्रिस्पी और टेस्टी से आलू लग रहे हैं। तो इस विंटर सीज़न में ज़रूर बनाएं। तो अब जितनी चटनी आप इसमें डालना चाहें, यानी जितनी खाना चाहें, जितनी पसंद करते हैं, उतना आप इसमें सर्व कर लें। इसके ऊपर आप थोड़ा सा चाट मसाला भी स्प्रिंकल कर सकते हैं और थोड़ा सा नींबू भी इसमें डाल सकते हैं, बहुत यमी लगते हैं। तो अब इसमें हम थोड़ा सा कद्दूकश की हुई यानी ग्रेट की हुई मूली ऐड कर देना है। बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल हो जाएगा ये। ये यूपी की बहुत ही फेमस डिश है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जब भी आप ट्राई करें तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस रेसिपी को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE भी ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।